आपका जो मैक्सिमम समय है वो पार्ट सी के लिए बचेगा, जहां पर डिसाइड होता है कि CSIR NET exam आप क्रैक करोगे या नहीं। Hello friends, welcome to my YouTube channel. तो फाइनली CSIR NET exam की डेट आ चुकी है। बहुत ही बेसब्री से आप सभी को इंतजार था कि आखिर CSIR NET का एग्जाम कब होगा। तो अब डेट आ चुकी है, 29 जनवरी 2022 एग्जाम की डेट है। CSIR का ट्वीट आ चुका है, नोटिफिकेशन जल्दी ही आने वाला है। अब आप सभी अपनी कमर कस लो, क्योंकि इस बार एग्जाम हमको क्रैक करना है। तो एग्जाम क्रैक करने से पहले आपको कुछ बातों का ध्यान रखना है जो कि बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है और जिसे हम बहुत नेग्लेक्ट भी करते हैं कई बार, लेकिन आपको उन चीज़ों का पता होना चाहिए। और वो है एग्जाम का पैटर्न, कि एग्जाम पैटर्न क्या है। एग्जाम पैटर्न को अगर आप अच्छे से समझ लोगे तो ये आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा आपकी प्रिपरेशन में कि आपको किस स्ट्रेटेजी के साथ प्रिपरेशन करनी है। तो सबसे पहले एग्जाम पैटर्न की बात करें उससे पहले आपको बता दूं कि CSIR NET का जो एग्जाम होता है, CSIR stands for Council of Scientific and Industrial Research National Eligibility Test, जिसे कि NTA National Testing Agency conduct करवाती है। जनरली ये एग्जाम साल में दो बार होता था, लेकिन ड्यू टू पेंडेमिक पहले ये एग्जाम हो नहीं पाया। इस वजह से साल 2022 में ये एग्जाम तीन बार होगा। तो जिसका जो पहला एग्जाम है वो होगा 29 जनवरी 2022 को। CSIR NET का एग्जाम पांच सब्जेक्ट में होता है, chemical science, earth science, life science, mathematical science और physical science. CSIR NET chemical science exam के पैटर्न के बारे में अगर हम बात करें तो फ्रेंड्स टोटल 200 मार्क्स का ये पेपर होगा और 200 मार्क्स का जो ये पेपर है वो तीन सेक्शंस में बटा हुआ होगा, पार्ट ए, पार्ट बी और पार्ट सी। पार्ट ए में टोटल 20 क्वेश्चंस पूछे जाएंगे और ये क्वेश्चंस होंगे केमिस्ट्री के नहीं, ये क्वेश्चंस होंगे जनरल एप्टीट्यूड के, रीजनिंग के, और ये जो क्वेश्चंस हैं ये अक्रॉस स्ट्रीम्स, यानी कि जो पांच स्ट्रीम्स में CSIR NET का एग्जाम होता है उन सभी के लिए सेम होता है। तो यहां पर 20 क्वेश्चंस होंगे, आपको 15 क्वेश्चन करने हैं, हर क्वेश्चन 2 मार्क्स का होगा और नेगेटिव मार्क्स 0.5 यानी कि 1/4 नेगेटिव मार्किंग होगी। तो इसमें एक जनरली हम देखते हैं कि जो साइंस के स्टूडेंट होते हैं वो 20 में से आप ये मान के चलिए कि 10 क्वेश्चन, आपको टोटल 15 क्वेश्चन करने हैं, बट 8 से 10 क्वेश्चन आप इजीली थोड़ा सा अगर आप दिमाग लगाएंगे तो अच्छे से कर सकते हैं। इसके अलावा आप जो है वो थोड़ी थोड़ी प्रिपरेशन, बहुत सारी बुक्स आती है, कर सकते हैं। आपको ज़्यादा भी इस पर एकदम फोकस नहीं करना है, अपना जो फोकस है वो तो सब्जेक्ट पर ही रखना है। इसको आप इजीली कर लेंगे। कुछ क्वेश्चन जो है 8 से 10 क्वेश्चन आप इजीली कर लेंगे अगर आप थोड़ी सी प्रैक्टिस करते हैं। बात करते हैं अब पार्ट बी की। पार्ट बी में टोटल आपसे 40 क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। 40 क्वेश्चंस में से आपको कितने करने हैं, 35 क्वेश्चन। अब ये जो 35 क्वेश्चंस आपको करने हैं, यहाँ पर आपको बहुत ध्यान रखना है। ये जो 40 क्वेश्चंस पूछे जाते हैं ये inorganic chemistry, organic chemistry, physical chemistry और कुछ इंटरडिसिप्लिनरी टॉपिक्स होते हैं उनमें से पूछे जाते हैं। तो आप ये समझ सकते हैं कि लगभग आप ये मान के चलिए कि आपको 13 से 14 क्वेश्चन हर सेक्शन में से मिल जाएंगे, इनऑर्गेनिक से, ऑर्गेनिक से और फिजिकल केमिस्ट्री से। यहां पर ये जो क्वेश्चंस होते हैं पार्ट बी के क्वेश्चन आपको इतने ज्यादा टफ नहीं होते हैं। अब देखिए, जिसने प्रिपरेशन की है उनके लिए टफ नहीं होते हैं। अगर आपने बिल्कुल ही ब्लैंक आप जा रहे हैं, आपकी कोई प्रिपरेशन ही नहीं है, तब तो आपके लिए बहुत ईजी जो क्वेश्चन होगा वो भी आपके लिए टफ होगा। लेकिन अगर आपने अच्छी प्रिपरेशन की है तो पार्ट बी आपके लिए हलवा है। आप इजीली पार्ट बी में अच्छा स्कोर कर सकते हो और साथ ही साथ आप बहुत जल्दी स्कोर कर सकते हो, यानी कि अपना जो टाइम है वो कम टाइम में आप पार्ट बी को क्लियर कर सकते हो, जिससे कि क्या होगा, आपका जो मैक्सिमम समय है वो पार्ट सी के लिए बचेगा, जहां पर डिसाइड होता है कि CSIR NET exam आप क्रैक करोगे या नहीं। कैसे होता है आगे मैं आपको बताऊंगा। तो पार्ट बी हमने समझ लिया कि 40 क्वेश्चंस आते हैं, 35 क्वेश्चन आपको करने हैं, हर क्वेश्चन 2 मार्क्स का होता है और 1/4 नेगेटिव मार्किंग है, यानी कि 0.5 आपका नेगेटिव मार्क है। यहां पर जो क्वेश्चंस होते हैं मैंने आपको पहले ही बता दिया, और आप प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन देखकर भी अंदाजा लगा सकते हैं कि जो क्वेश्चंस के लेवल है वो कैसा होता है। बात करते हैं पार्ट सी की। पार्ट सी डिसाइडिंग फैक्टर होता है, क्योंकि यहां पर आपको टोटल 60 क्वेश्चंस पूछे जाएंगे और उन 60 क्वेश्चंस में से आपको करने हैं केवल और केवल 25 क्वेश्चन। आपको बहुत ज्यादा इजी लग रहा होगा कि 60 में से 25 हम कर लेंगे, लेकिन यहां पर आपका असली टेस्ट होता है, केमिस्ट्री की असली टेस्ट यहां पर होती है, क्योंकि आप देखिएगा यहां पर जो भी क्वेश्चन पूछा जाता है उसमें 2 से 3 कंसेप्ट को मिलाकर एक क्वेश्चन पूछा जाएगा, यानी कि आपकी पूरी केमिस्ट्री जो है वो चेक कर ली जाएगी एक ही क्वेश्चन में। जनरली स्टूडेंट का माइंडसेट होता है कि ऑब्जेक्टिव टाइप है, क्या पूछ लेंगे, लेकिन अगर आपको ये देखना है आप प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चन देखिए, आपको अंदाजा लग जाएगा कि कैसे जो एग्जाम पेपर सेट करते हैं वो बहुत ही ज्यादा हाईली क्वालिफाइड प्रोफेसर्स होते हैं, बहुत ज्यादा उनको एक्सपीरियंस होता है, उनको पता होता है कि स्टूडेंट कहां पर गलती करेगा, तो उनके ऑप्शंस भी ऐसे ही होते हैं। उनके ऑप्शन हमेशा इस तरीके से प्रिपेयर किए जाते हैं जिससे कि अगर हम जब गलत कॉन्सेप्ट अप्लाई करेंगे तो जो आंसर आएगा वो आपको सबसे पहले दिखेगा। इसीलिए पार्ट सी में आपको कंसेप्चुअल क्लियरिटी के साथ क्वेश्चन सॉल्व करने हैं, आपके कंसेप्ट क्लियर होने चाहिए। तो यहां पर आपको क्या ध्यान रखना है कि 60 क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे, 20, 20 और 20। आप ये मान के चल सकते हैं कि आपको 20 क्वेश्चन ऑर्गेनिक, 20 क्वेश्चन इनऑर्गेनिक, 20 क्वेश्चन ही फिजिकल। हो सकता है एक या दो क्वेश्चन किसी भी सेक्शन में कम ज्यादा पूछे जा सकते हैं। तो आपको किसी भी दो जो सेक्शन हैं, either organic inorganic, either inorganic physical, या कोई भी ऐसे दो सब्जेक्ट का कॉम्बिनेशन आपको स्ट्रांग रखना है जिसमें आपकी अच्छी पकड़ हो, क्योंकि हमने देखा है स्टूडेंट होते हैं जिनका ऑर्गेनिक अच्छा है बट फिजिकल अच्छा नहीं है। जनरली जो बायो के स्टूडेंट होते हैं उनकी ऑर्गेनिक केमिस्ट्री अच्छी होती है, इनऑर्गेनिक अच्छी होती है बट फिजिकल अच्छी नहीं होती। जो मैथ्स बैकग्राउंड के होते हैं उनकी फिजिकल केमिस्ट्री अच्छी होती है, इनऑर्गेनिक अच्छी होती है लेकिन ऑर्गेनिक अच्छी नहीं होती। तो आप ये देखिए कि आपकी स्ट्रेंथ क्या है, अपनी स्ट्रेंथ के अकॉर्डिंगली अपने जो दो पिलर्स हैं उनको आप इतना मजबूत कर लीजिए और साथ में जो तीसरी सब्जेक्ट है उसके जो इंपॉर्टेंट टॉपिक है उनको आप कर लीजिए। प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चन देखिए कि किस टाइप के क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं।
तो आप समझ ही गए होंगे, आपको दो पिलर्स, ऑर्गेनिक, इनऑर्गेनिक, फिजिकल में से कोई भी दो पिलर तो इतने मजबूत कर लेने हैं कि वहां से कुछ भी पूछा जाए तो आप कर ही लोगे। और देखिए आपको बहुत चॉइस मिल जाएगी, 60 में से 25 क्वेश्चंस ही आपको करने हैं, तो ये आपको ध्यान रखना है। और इसी तरीके से आपको क्वेश्चंस जो सेलेक्ट करने हैं कि 60 में से कौन से क्वेश्चंस मुझे करने हैं 25, वो आपको बहुत ही केयरफुली करना है। और इसीलिए मैंने पहले भी कहा था पार्ट बी में अपना समय बचा लोगे तो पार्ट सी में आपको बहुत ज्यादा हेल्प करेगा। आपको फिगर आउट करना है कि उन 60 क्वेश्चंस में से कौन से ऐसे 25 क्वेश्चन हैं जो कि मैं 101% उनको सही कर सकता हूं या कर सकती हूं। ये मिस्टेक बहुत से स्टूडेंट से होती है, आता बहुत कुछ है लेकिन जल्दबाजी में समय न होने की वजह से पार्ट सी में क्वेश्चंस का सिलेक्शन गलत हो जाता है और फाइनली होता क्या है, सिलेक्शन नहीं हो पाता। तो आप ये गलती मत करिएगा। और इसके लिए आपको जितने ज्यादा प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सॉल्व करेंगे आपके लिए हेल्पफुल होगा, मॉक टेस्ट जितने देंगे उतना हेल्पफुल होगा। थ्री आवर्स का एक आप टाइम सेट कर सकते हैं और पूरा का पूरा पेपर आप सॉल्व कीजिए, आप देखिए कि आप कितने समय में कितने क्वेश्चंस कर पा रहे हैं। ये स्ट्रेटेजी हेल्पफुल होती है। तो फ्रेंड्स ये कुछ ऐसी स्ट्रेटेजीज होती है जिनके थ्रू आपका सिलेक्शन होना या ना होना डिपेंड करता है, क्योंकि टाइम बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है। एग्जाम में जैसे ही आप बैठते हैं टाइम इतना जल्दी निकल जाता है कि हमें पता ही नहीं चलता। तो आपको पहले से उसी के अकॉर्डिंगली प्रिपरेशन करनी है। तो मैंने आपको पार्ट ए, पार्ट बी और पार्ट सी तीनों का बता दिया। पार्ट सी में जो 25 क्वेश्चंस होंगे वो 4 मार्क्स के होंगे और यहाँ पर नेगेटिव मार्किंग 1/4 यानी कि एक नेगेटिव मार्किंग हर क्वेश्चन गलत करने पर आपको एक मार्क्स नेगेटिव मिलेगा। तो ये भी आपको ध्यान रखना है। तो एग्जाम पैटर्न आपने अच्छे से समझ लिया। अब आपके पास 2 महीने का समय बच चुका है। आप पॉजिटिव माइंडसेट के साथ सही स्ट्रेटेजी के साथ अपनी प्रिपरेशन कंटिन्यू करिए एंड I am sure आप जरूर सेलेक्ट होंगे। साथ ही साथ एक लास्ट पॉइंट आपको कहना चाहूंगा कि जो भी आप पढ़ते हैं, रीड, रिवाइज। रिवाइज अगर आप नहीं करेंगे तो केमिस्ट्री बहुत वॉलेटाइल होती है, आप जल्दी से भूलते जाएंगे कंसेप्ट को। तो जो भी आप पढ़ते हैं अपना एक वीकली शेड्यूल बना लीजिए कि इस वीक में जितना पढ़ा है उतना मैं वीक के एंड में रिवाइज करूंगा। और रिवाइज करने के साथ साथ उस कंसेप्ट से रिलेटेड, उस टॉपिक से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चंस पहले आए हैं वो आप सभी सॉल्व करिए, क्योंकि जितना हम पढ़ने से याद नहीं रख पाते हैं उससे कहीं ज्यादा जब आप उस कंसेप्ट से रिलेटेड क्वेश्चंस को सॉल्व करोगे तो आप उस कंसेप्ट को ज्यादा लंबे समय तक याद रख पाओगे। तो अच्छे से अपनी प्रिपरेशन को जारी रखिए। जय हिंद, वंदे मातरम।